Once again welcome back student, एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने चैनल पढ़ाई लिखाई में। जैसे कि हमारी ये प्रोजेक्ट फाइल की सीरीज चल रही है, मैं आपको एक नेक्स्ट टॉपिक आपके लिए लेके आया हूँ, हमारी इंग्लिश प्रोजेक्ट फाइल जो female education must be promoted जो टॉपिक है हमारा। और ये जो टॉपिक लिया है वो Bholi Bholi by K A Abbas जो चैप्टर है हमारा भोली वाला, उससे लिया है। एक्चुअली मैंने इस भी वीडियो को भी ऐसे ही बनाया कि अगर भोली से रिगार्डिंग कोई भी पर्टिकुलर आपको टॉपिक दिया गया हुआ है, जैसे यहाँ पे टॉपिक है हमारा female education must be promoted, इसके अलावा कोई भी पर्टिकुलर टॉपिक दिया है तो केवल आप टॉपिक का नाम चेंज करोगे, बाकी भोली वाले चैप्टर में सेम एज it is ये जो फाइल है वो आपको मेंशन कर देनी होगी। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं फटाफट से हमारी इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट फाइल को। जैसे हमने इंट्रोडक्शन वाला पार्ट हमने लास्ट तीन वीडियोस में डिस्कस करा था कि इंट्रोडक्शन जो पार्ट है हमारा वो हमें सिर्फ यहाँ मेंशन करना है। और ये चीज़ मैंने आपको पहले उस वाली वीडियो में भी आपको दिखाई थी कि आपको कैसे करना होगा। आ, ये पर्टिकुलर पार्ट जैसे मैंने आपको देखो ये जो आ, मैंने एक फाइल यहाँ पे आपको आ, तीन वीडियो से आपको दिखा रहा हूँ कि जैसे ये हमारा चाइल्ड लेबर का ये जो पर्टिकुलर पार्ट है, जैसे आप देख सकते हो उन्होंने एक अपना जो कवर बनाया हुआ है, जैसे आपका मस्त ये क्या है वुमेन एजुकेशन के ऊपर है, तो आप वुमेन एजुकेशन के बारे में बात कर सकते हो। एक जगह वुमेन जो है काम कर रही हैं, एक तरफ जो है बोर्ड लगा हुआ है, तो जैसे इन्होंने यहाँ हैमर और बच्चे को देखते हुए लगाया हुआ है, ठीक है, कि बच्चे को हैमर पकड़ाया जा रहा है कि मजदूरी वो करेगा। उसके बाद में जैसे यहाँ पे दिया हुआ है name of student class section, जो मैंने अभी आपको डिस्कस कर रहा था, ये जो पर्टिकुलर पार्ट है, तो ये चीज़ आपको देखनी पड़ेगी कैसे करना है। तो यहाँ पे यहाँ पे आप जो है अपनी फाइल का एक इंट्रो तैयार कर सकते हो, अपना इंट्रो तैयार कर सकते हो कि आपका नेम है, क्लास कौन सी है, रोल नंबर क्या है, आपका सब्जेक्ट क्या है, ठीक है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट की अगर हम बात करें तो एक्नॉलेजमेंट आपको जो है सेम वही बनाना होगा जैसे मैंने आपको यहाँ बना के दिया हुआ है। बस आपका सिर्फ और सिर्फ आपका जो नेम है वो यहाँ पे प्रोजेक्ट का जो नेम है, जैसे female education must be promoted, ये जो चीज़ है वो आपकी थोड़ी सी चेंज होगी। चूँकि मैं यहाँ पे सॉरी स्पेस देना भूल गया हूँ, Female Education वो आपको देखना होगा थोड़ा सा, इसीलिए मैंने हाईलाइट कर रखा हुआ है। जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो है जितना ज़्यादा आप आर्ट इसमें इंक्लूड कर लोगे, जैसे मैंने यहाँ पे भी आप देखो कि इस बच्चे ने कितना आर्ट के साथ में मतलब इसको रिप्रेजेंट करने की कोशिश की है। जैसे इंडेक्स ने बनाया तो कितनी खूबसूरत तरह से बनाया हुआ है कि मतलब एक हैंगिंग पेपर उन्होंने लटकाया हुआ है कि बच्चे जो है जो सीढ़ी पे वो कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि आप टोटली आर्ट का ही ड्रॉ करो, आप जो है नेट से कुछ पेजेस निकाल सकते हो, कुछ कलरफुल पेजेस निकाल सकते हो जिसमें ये इंटीग्रेट are are जो है को इंटीग्रेट किया गया हुआ है, ठीक है। ग्रेडियंट कलर का आप यूज़ कर सकते हो, ग्रेडियंट मतलब कई तरह के मिक्सेस कलर का यूज़ कर सकते हो, बट कैसे भी आपको करना है, बट आर्ट को इंक्लूड इसमें करना होगा, ठीक है। ये तो है आपका एक्नॉलेजमेंट है यहाँ पे, तो इसको आप पढ़ लीजिए और एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, वीडियो को पॉज करके इसे थोड़ा सा आप इसे कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो पेज आपका बनेगा वो प्रीफेस बनेगा। प्रीफेस मैं that is the soul of your particular project file, ठीक है। तो ये जो पर्टिकुलर लाइन, अभी मैं हो सकता है ये थोड़ा सा मैंने कंटेंट ज़्यादा लिखा हुआ है, आपको एक पेज पर नहीं आएगा तो कोई बात नहीं, आप प्रीफेस एक से दो पेज में भी शिफ्ट कर सकते हो, ऐसा कोई इशू नहीं कि प्रीफेस आपका सिर्फ एक पेज में होना, फाइल में जितने ज़्यादा आपके पेज लगेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए होगा। तो यहाँ पे मैंने आपको हेडिंग दिखाई डाली हुई है Empowering Through Education, और उसके ऊपर एजुकेशन के ऊपर ये जो पर्टिकुलर चैप्टर है इसमें Bholi के चैप्टर को इंक्लूड करते हुए, Bholi के चैप्टर से हिंट लेते हुए और एजुकेशन को डिफाइन करते हुए मैंने आपको यहाँ जो है बहुत ही परफेक्ट और ब्यूटीफुल प्रीफेस तैयार किया हुआ है। I hope आपको पसंद आएगा। बट अगर आप चाहते हो उसमें कुछ चेंजेस करना, मैंने बहुत से बहुत सिंपल लैंग्वेज उसकी रखी हुई है, आप चाहते हो उसे थोड़ा सा टफ बनाना या लैंग्वेज को थोड़ा चेंज करना, कुछ सेंटेंसेस को चेंज करना, तो आप उसको अपने आप कर सकते हो। It's totally up to you कि आप क्या करना चाह रहे हो, ठीक है। एज it is रखना चाह रहे हो तो एज it is भी आप रख सकते हो। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट जो पेज हमारा बनेगा वो इंडेक्स का बनेगा। इंडेक्स क्या है, जैसे यहाँ पे तीन यहाँ पे चार कॉलम है, हमारा सीरियल नंबर से यहाँ पे वन आपको डालना है, two three four five six seven जो भी आपके पेजेस हैं। टॉपिक जैसे हमारा भी एक्नॉलेजमेंट आया, प्रीफेस आया, हमारा इंट्रोडक्शन आया, आगे हमारे एनालिसिस आएंगे। जो चैप्टर हमारे यहाँ पे हैं वो आपको बताना है। पेज नंबर आपको किस पेज नंबर पर कौन सा है, page number one two three, किस पे आपने क्या चीज़ मेंशन की है वो आपको मेंशन करना है। अपने एग्जामिनर से आपको सिग्नेचर कराने हैं, ठीक है। तो ये आपका इंडेक्स हो जाएगा। जैसे इंडेक्स सेम वही है जो आप अपने टीचर से अपने इंडेक्स चेक कराते हो अपनी नोटबुक का, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे अबाउट the author का एक पेज बनाना होगा। जैसे यहाँ पे ख्वाजा अहमद अब्बास, जैसे K.A. Abbas आपकी बुक में केवल नाम लिखा हुआ है K.A. Abbas, बट इनका पूरा नाम ख्वाजा अहमद अब्बास है। इनके बारे में जितनी जानकारी हो सकती थी मैंने थोड़ा सा इसको ब्यूटीफुल वे में रिप्रेजेंट करने की कोशिश की है। पहले उनके बारे में बताया कि इनका जन्म कहाँ हुआ है, कैसे हुआ है, कौन से राइटर्स हैं, क्या करा है। जैसे Khwaja Ahmad commonly known as the K B Abbas was an Indian film director, screen writer, novelist, the prominent figure in the world of the Indian literature and cinema. He was born on June seven nineteen fourteen. तो यहाँ पे स्टेप्स आप कर सकते हो। उसके बाद मैंने इसको हेडिंग में लिटरेरी कंट्रीब्यूशन का क्या है, ठीक है। उसके बाद में लिया फिल्म कैरियर का क्या था, उसके बाद जर्नलिज्म एंड एक्टिविज्म इनका क्या रहा है, आइडियोलॉजिकल स्टैंडेंस क्या है, the humanitarian effort इनके क्या हो रखे हैं, तो वो उसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पे डिफाइन किया हुआ है। तो जैसे आप चाहो उतना उसका ब्यूटीफुल वे में आप उसको रिप्रेजेंट कर सकते हो, ठीक है। आप मैं आपको बार बार फिर याद दिला रहा हूँ कि आपको जितना इसमें अपनी क्रिएटिविटी दिखा सकते हो, जितनी आर्ट को इंक्लूड कर सकते हो, बहुत ज़रूरी, क्योंकि हमारा ये जो प्रोजेक्ट है वो आर्ट इंटीग्रेटेड प्रोजेक्ट है। हमेशा दिमाग में रखना, मैं सिर्फ आपको कंटेंट प्रोवाइड कर रहा हूँ, आपको सिर्फ गाइडलाइंस प्रोवाइड कर रहा हूँ। ऐसा नहीं कि आपने सेम वही डिटो पेजेस आपको दे दिए, उसके बाद आप मुझसे मुझ पर ब्लेम कर रहे हो सर हमने तो वही फाइल बनाई थी और आपने आपकी वजह से हमारे मार्क्स कट गए। मैं आपको बार बार रिपीट कर रहा हूँ कि जिसमें इतनी जितनी आप आर्ट इंक्लूड करोगे, जितनी क्रिएटिविटी आप दिखाओगे, उतना आपके लिए बेनिफिट होगा, ठीक है। नेक्स्ट जो पेज आप बनाओगे वो इंट्रोडक्शन का होगा। इंट्रोडक्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है कि आप इंट्रोड्यूस कर रहे हो अपने टॉपिक को। तो यहाँ मैंने एक बहुत ब्यूटीफुल इंट्रोडक्शन बनाया हुआ है। मे बी आप इसे दो से तीन पेज में कर सकते हो, दो पेज ले सकते हो, डिपेंड करता है कि आप किस टाइप की क्रिएटिविटी यूज़ कर रहे हो। मतलब हो सकता है ड्राइंग आपने ज़्यादा यूज़ की हुई है तो आप वहाँ यूज़ कर सकते हो। बट मैंने इंट्रोडक्शन आपके टॉपिक से लेके ये पूरा का पूरा टॉपिक मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। आप चाहो तो इसे शॉर्ट भी कर सकते हो, या मैं आपको बार बार कर रहा हूँ, यहाँ पे डिपेंड करता है। बट आप जैसा चाहो वैसा पूरा लेना चाहते हो तो पूरा भी कर सकते हो। यहाँ पे पूरा कोई if and but की गुंजाइश नहीं है। मैंने बहुत बहुत ही ब्यूटीफुल वे में इसको तैयार किया हुआ है सिर्फ आपके लिए।
नेक्स्ट हमारा एनालिसिस। एनालिसिस में आपको हर वीडियो में कहता चला जा रहा हूँ कि analysis is most important part of your file, क्योंकि जो भी आपने देखा है, समझा है, ऑब्जर्व किया है, उसको आप एनालाइज कर रहे हो। जो भी आपने एनालाइज किया वो आप रिप्रेजेंट कर रहे हो। जैसे मैंने पहली हेडिंग यहाँ पे बनाई female education must be promoted, तो उस हमारी हेडिंग से ही लिया हमने, हमारा जो टॉपिक है उसको लिया और उसको थोड़ा सा उसको डिफाइन करने की कोशिश की है वो क्या है। तो ये पेज आपका बन जाएगा, यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेके कंप्लीट करो उसे। नेक्स्ट मैंने आपको बताया कॉन्टेक्चुअल फाउंडेशन क्या होती है इसकी, उसके फिर नेक्स्ट जो हेडिंग ली मैंने ऑब्जेक्टिव क्लैरिटी क्या है वो उसके बारे में बात की हुई है, वो आप यहाँ पे देख सकते हो। थर्ड पेज हमने जो बनाया है, नेक्स्ट जो फोर्थ पेज हो जाएगा आपके एनालिसिस का, वो ये हो जाएगा connection to real world issue, जो कनेक्शन है वो रियल वर्ल्ड से वो क्या होता है वो हम बता सकते हैं। एम्फाइजिंग और एम्पावरमेंट के बारे में हमने थोड़ी सी बात की हुई है इस टॉपिक से रिलेटेड जो है, ठीक है। नेक्स्ट हम चैप्टर के बारे में बात करें, कम्युनिटी एंड पॉलिसी है जो एडवोकेसी है उसके बारे में हमने बात की हुई है कि कैसे क्या मैटर करते हैं हमारी जो एजुकेशन सिस्टम है Female Education के बारे में। नेक्स्ट हम बात करें इंस्पिरेशन फॉर एक्शन क्या हो सकता है, जो इंस्पायरेशन एक्शन जो है वो क्या है। The project effectively position itself as a call to action, it invites the individual community, the policy makers to activity contributor to promotion of the female education. मतलब Female Education को प्रमोट करने के लिए क्या इंस्पिरेशन हो सकते हैं एक्शन लेने के लिए, वो हमने बात की हुई है। नेक्स्ट पेज हम बना सकते हैं कल्चरल सेंसिटिविटी का, जो कल्चरल सेंसिटिविटी होती है, जैसे बाई रेफरिंग Bholi, Bholi को हमने रेफर यहाँ पे दिया हुआ है, acknowledging culture nuisance, the project demonstrate culture sensitivity. This is a crucial for the uh, resonating with the diverse audience and the fostering uh, collecting the understanding of the impact of female education within different culture context. तो इस टाइप से कल्चरल सेंसिटिविटी के बारे में आप थोड़ा सा बता सकते हो। नेक्स्ट आपका पोटेंशियल इम्पैक्ट इसका क्या पड़ने वाला है वो आप यहाँ पर डिफाइन कर सकते हो। यहाँ पे एनालिसिस आप एनालिसिस जो है आपका वो कंप्लीट होता है। लास्ट में आपको कंक्लूजन देना होता है, तो कंक्लूजन में आप क्या कर रहे हो, in conclusion female education must be promoted stand as well as the conceive and the purposeful initiative that leverage storytelling, real world connection and the advocacy of champion the cause of female education. Its holistic approach coupled with the call to action position it is the uh, catalytic for the change in the pursuit of more equitable and the empowered society. तो यहाँ पे ये इसको आप यूज कर सकते हो एज अ कंक्लूजन। नेक्स्ट आपको लास्ट मैंने आपको बताया था, आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट आपको देना है, तो सर्टिफिकेट बहुत सिंपल है, जैसे सर्टिफाई that, यहाँ पे आपको ना अपना नाम मेंशन करना है और क्लास टेंथ में हो आप टेंथ मेंशन करना है। बाकी एज it is आपको यहाँ पे करना है कि has successfully completed the project work art integrated practical exam of the Central Board of Secondary Examination in the year of two thousand twenty three twenty four. अगर आप किसी और अभी इस साल के अलावा कि नेक्स्ट ईयर आप देख रहे हो twenty four twenty five session में देख रहे हो, तो आपको ईयर भी चेंज करनी पड़ सकती है, है ना। बट मैं मैंने ये जो पर्टिकुलर टारगेट है मेरा, जैसे आज जो डेट है वो third December two thousand twenty three है, तो उसके हिसाब से मैंने बनाया हुआ है, ठीक है। तो it is further satisfied that the project is individual work. अब ये चीज़ आपको बहुत इंपॉर्टेंट रखनी है। अगर आपका जो प्रोजेक्ट है the project is individual, मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, अगर आप इंडिविजुअल अपनी फाइल बना रहे हो तो individual work of the candidate हो जाएगा, वरना अगर आपने ग्रुप वर्क किया हुआ है तो यहाँ पे हो जाएगा the project is Group work of the candidates यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ यहाँ पे आपको मेंशन करना है अपने sign of internal examiner. Internal examiner क्या है, जो आपके टीचर जो आपको पढ़ा रहे हैं वो आपके इंटरनल एग्जामिनर हैं। जो एक्सटर्नल एग्जामिनर जो बोर्ड ने <clears throat> अपॉइंट किया हुआ है, जो आपके स्कूल में आएगा, आसपास के किसी स्कूल से आपका कोई टीचर होगा उसको एक्सटर्नल एग्जामिनर बना के भेजा हुआ है, तो वो चीज़ आपको यहाँ पे मैंशन करनी होगी, ठीक है। तो ये चीज़ आपकी सर्टिफिकेट हो जाती है। तो इसी के साथ आपका ये चार जो टॉपिक थे जो मेन जिनके बारे में बच्चों ने कहा था कि ये टॉपिक्स हैं वो आप दे दिए हैं। बट स्टिल अगर इसके अलावा भी कोई प्रोजेक्ट आपका है किसी चैप्टर से तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं एज it is आपको उसी दिन आपको बना के दे दूंगा। आ, मैंने हमेशा से आपसे कहता हूँ that I am always for you, ठीक है। तो आ, आप हमेशा अपना अपना कमेंट छोड़िए, अगर आपको किसी और पर्टिकुलर टॉपिक पे भी चाहिए मैं आपको बना कर दे दूंगा। मिलते हैं फिर किसी वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, thank you. अगर आपको ये पर्टिकुलर चीज़ ज़रा सी भी पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करके जाना, ठीक है। Okay bye.